नमस्कार, मैं हूं Anju Dokania, काठमांडू नेपाल से। आज हमारे इस चैनल पे हम एक नया कार्यक्रम शुरू करने जा रहे हैं, शक्ति। वो शक्ति जो नारी से जुड़ी है, नारी शक्ति स्वरूपा है, आज से नहीं मध्यकाल से चली आ रही है। हमारे देवी देवता भी जो हैं नारी को उतना ही सम्मान देते थे, लेकिन आज के दौर में जो कलयुग है उसमें नारियों के साथ, सबके साथ नहीं कहूँगी, परंतु
ए
बहुत सारी नारियों के साथ में जो है घोर अत्याचार हो रहा है। तो इसी से जुड़ी श्रृंखला में आज मैं हमा-, हमारी प्रथम श्रृंखला में मैं आमंत्रित करती हूँ सुमति जोशी जी को, जो अपने बारे में हमें आज बताएंगी। स्वागत है आपका सुमति जी।
नमस् नमस्ते।
नमस्कार। नमस्ते। मेरा आपसे सुमति जी पहला प्रश्न यही है कि आप अपना परिचय दीजिए हमें, आप अपने बारे में हमारे दर्शकों को कुछ बताएं।
नमस्ते, म सुमति जोशी। नमस्ते, म सुमति जोशी।
जी,
हजुर।
आप अपने बारे में कुछ बताएं हमारे दर्शकों को, कुछ बताइए अपने, अ, विवाह पूर्व की, शादी से पहले की कुछ बातें आपके जीवन के बारे में।
ए हामी दुईजना एउटै घरमा काम गर्थ्यौँ।
हम्म।
मेरो श्रीमान र म एउटै घरमा काम गर्थ्यौँ अनि उहाँले नै प्रपोज हान्नुभयो म तिमीलाई मन पराउँछु भनेर।
हम्म।
अनि मैले चाहिँ उहाँसँग लभ म्यारिज विवाह गरेँ।
अच्छा, मतलब आप जहाँ पे काम करती थी वहाँ पे आपके जो पति है वो भी काम करते थे और फिर उन्होंने आपको प्रपोज किया, तो आप लोगों की लव मैरिज हो गई।
हजुर। हजुर हजुर। हजुर।
आ, उस, उस समय आपकी उम्र क्या रही होगी?
अठार वर्ष।
मात्र अठारह वर्ष?
अठार।
इतनी कम उम्र में आपने शादी कर ली?
त्यतिखेर मलाई केही पनि थाहा थिएन।
अच्छा।
केही थाहा थिएन अनि उसैले मलाई प्रपोज हान्यो, म मन पराउँछु तिमीसँग विवाह गर्छु भनेर उसले भन्यो।
हम्म। जी।
अनि मैले त्यसैले चाहिँ उसँग मैले विवाह गरेँ, घर हुन्छ होला भनेर मैले विवाह गरेँ।
हम्म। हाँ।
अहिले लास्टमा आएर मलाई उहाँले चाहिँ धोका दिनुभयो।
अच्छा, मत,
उहाँले चाहिँ साँचो माया गर्नुभएको रहेछ मलाई।
मतलब उन्होंने झूठ, झूठ बोल के आपसे शादी की, वो आपसे प्रेम नहीं करते थे और फिर उन्होंने आपको धोखा दिया।
हजुर।
क्या धोखा दिया आपको?
धोका दियो उसले।
मत हाँ।
धोका चाहिँ कसरी दियो भने अब बच्चा नहुन्जेल ऊ मैसँग बस्यो।
हम्म।
जब दुई दुईवटा बच्चा भयो अनि उसले मलाई छाडेर जानुभयो।
अच्छा, किसी और के पास चले गए।
हजुर हजुर।
मतलब बच्चे जब तक नहीं हुए तब तक वो आपके साथ रहे, फिर जब आपको बच्चा हो गया तो जब संतान हो जाने के बाद उन्होंने आपको छोड़ दिया, किसी और औरत के पास वो चले गए।
हजुर। हजुर हजुर।
अच्छा, फिर वो वापस नहीं आए?
नै।
अच्छा, तो फिर आपने क्या क्या निर्णय लिया उस वक्त, क्या सोचा आपने, क्या मनस्थिति थी आपकी?
अब जानेलाई त अब जानै दिनुपर्छ।
हाँ।
रोकेर राख्न पनि सकिँदैन।
जी जी जी।
त्यसैले गर्दाखेरि चाहिँ मैले चाहिँ आफैले काम गरेर आफ्नो ब आफ्नो बच्चा आफै पालेर आएँ।
जी, ये तो बहुत अच्छा निर्णय लिया आपने। मतलब इतनी कम उम्र में आपने इतना कठोर संघर्ष आपने जो किया है कि आपने उसे फिर वापस नहीं बुलाया।
नै।
मतलब वो जब आपको छोड़ के गए तो उनकी आदतें ऐसी थी, पहले भी आपको कभी छोड़ के गए थे कि एक ही बार छोड़ के गए थे आपको?
ऊ ट्याम ट्याममा गइरहन्थ्यो आइरहन्थ्यो ट्याम ट्याममा गइरहन्थ्यो आइरहन्थ्यो।
अच्छा, बीच बीच में आपको छोड़ छोड़ के चले जाते थे।
हजुर।
तो इस बार आपने निर्णय लिया कि आप उसे नहीं बुलाएंगी।
उसलाई बोलाउँदा नि नबोलाउने आफै काम गर्ने आफ्नो बच्चा आफै पाल्ने।
हम्म। तो तब तक आपके कितने बच्चे हो गए थे जब वो आपको छोड़ के गए?
दुईटा।
दो बच्चे हो गए थे छोटे छोटे।
हजुर।
तो फिर आपने कैसे किया सब कुछ मैनेज, बच्चों को कैसे पाला?
कसरी पाल्नु? अब काममा हिँड्छु।
जी।
काम चाहिँ म भाँडा माझ्ने काम गर्छु हेर्नु।
हाँ।
पढालेखा छैन।
जी।
भाँडा माझ्न हिँड्छु तिन चार घरमा त्यही भाँडा माझेर आफ्नो बच्चा पालेर आउँछु।
हम्म। भाड़ा यानी बर्तन माज के घर के काम करके, तो ये कोई खराब काम तो है नहीं, तो अच्छा काम ही है।
घरको काम घरको काम गर्छु अनि बच्चा हेर्ने मान्छे छैन कोठामा थुनेर घरको काम गर्न जान्छु।
हम्म।
ट्याम ट्याममा बच्चा हेर हेर्न पनि जान्छु काममा पनि आउँछु।
हम्म। अच्छा, मतलब कि आप अकेली रहती थी तो छोटे छोटे बच्चों को घर में बंद करके आप आती थी काम करने, तो और तो क्या समस्या होती होगी, इतने छोटे छोटे बच्चे हैं तो डर भी लगता होगा जब घर में बंद रहते तो आप जब काम करने जाती तो क्या चलता था आपके मन में, घर जाती थी तो क्या देखती थी आप, ऐसा कुछ?
हजुर हजुर। ए तकियाहरू फ्यालेर राख्ने ओछ्यानहरू भाँदा भुतुङ्ग पारिदिने खेलेर बस्थे उनीहरू।
हाँ। ओहो।
अनि मैले चाहिँ एउटा पिसाब गर्ने भाँडा चाहिँ भित्र राखिदिन्थेँ।
हम्म।
तर एक एक घन्टा दुई घन्टामा चाहिँ म जान्थेँ हेर्नलाई।
अच्छा।
त्यही गरिदिन्थेँ खानेकुरो अगाडि राखिदिन्थेँ अनि म काममा जान्थेँ।
जी जी जी। बहुत मुश्किल दौर से आप गुजरी हैं और अब तो आपके बच्चे थोड़े बड़े हो गए हैं, तो अ, अभी भी आप संघर्षरत हैं, अभी अभी क्या कर रही हैं आप और आगे भविष्य में आपकी क्या प्लानिंग है, कुछ बताएं।
मतलब कि अभी आप क्या कार्य कर रही हैं और आगे आपने क्या सोचा है अपने भविष्य के लिए, अपने बच्चों के भविष्य के लिए? क्या आपने अपने दूसरे विवाह के बारे में भी सोचा है?
नै मैले केही पनि सोचेको छैन।
कुछ नहीं सोचा है।
केही पनि सोचेको छैन। मेरो बच्चा नहुर्केसम्म म के पनि सोच्दिनँ।
जी जी।
अब आफ्नो बच्चालाई जसरी हुन्छ छोड्नेले त छाडेर गयो गयो।
जी जी।
मैले नि छाड्नु त भएन।
जी जी।
त्यसैले गर्दाखेरि आफ्नो बच्चालाई पढाउनु पर्यो हुर्काउनु पर्यो।
जी।
अहिले मैले केही सोचेको छैन त्यस्तो।
आप अभी आपकी क्या उम्र होगी? छब्बीस सत्ताईस साल?
अट्ठाइस साल।
अट्ठाईस साल। तो आपकी उम्र तो अभी भी कम है, लेकिन आप दूसरा विवाह नहीं करना चाहती हैं। आप अपने बच्चों को ही अपनी पूरी लाइफ डेडिकेट आप कर रही हैं, उन्हें पाल उनका पालन पोषण आप करके उन्हें बड़ा करेंगी, तो आप उन्हें पढ़ाना लिखाना चाहती हैं।
अहिले मैले केही सोचेको छैन। हजुर।
ये तो बहुत अच्छी बात है।
हजुर।
अच्छा, चलते चलते हमारे दर्शकों को कोई आप संदेश देना। चलते चलते अब मैं आपसे एक अनुरोध करूंगी कि आप हमारे सभी दर्शकों को एक संदेश दें नारियों के लिए, हम पूरे समाज के लिए, कि आज की जो नारियों पे जो इतने अत्याचार हो रहे हैं, आपने बहुत ही संघर्ष किया, दृढ़ता के साथ आप डटी रही, उसका सामना किया और आज आप अपने पैरों पर खड़ी है। तो हमारी नारियों को विशेषकर आप क्या संदेश देना चाहेंगी? जो भी आपने बताया अभी कि जिस तरह आप अपने पति के पी के पैर आपने नहीं धोके, वो आपको छोड़ के चला गया, तो उसी के बारे में आपको संदेश देना चाहती तो बताइए नारियों को।
कुनै पनि नारीहरू कमजोर नहोस्।
हम्म। हाँ।
उनीहरू आफ्नो खुट्टामा उभियोस्।
जी।
र उनीहरूको मतलब श्रीमानले या छोडेर गयो घिटघिटाएर खुट्टा ढोक्न नपरोस्।
हम्म। जी।
जे होस् जस्तो सुकै काम परिस्थिति आए पनि आफ्नो सामना आफै गरोस्।
हम्म।
हुन्छ नि कोही भाँडा माझ्न हिँड्छन् कोही अफिसतिर गर्छन् होइन जसो तसो गरेर पनि उनीहरू आफ्नो बच्चा पाल्न सकोस्।
हम्म। जी जी जी। तो ये था आज का संदेश सुमति जी की ओर से सभी नारियों, सभी महिलाओं के लिए, पूरे समाज के लिए, कि हमें नारियों को भी गिड़गिड़ाना नहीं चाहिए, उन्हें अपने स्वाभिमान के साथ जीना चाहिए और आगे अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहिए पूरी दृढ़ता के साथ, सर उठा करके। तो इसी के साथ आज का कार्यक्रम मैं यहीं समाप्त करती हूँ। अगले कार्यक्रम में, अगले एपिसोड में आपसे फिर से मिलेंगे शक्ति में किसी दूसरे हमारे मेहमान के साथ। तब तक के लिए विदा लेती हूँ। नमस्कार।